दोस्तों, अगर आप numerology सीखना चाहते हैं,
अगर आप Palmistry सीखना चाहते हैं, यदि आप कुंडली सीखना चाहते
यदि आप Vastu सीखना चाहते हैं,
दोस्तों इसके हर एक सेक्शन में 60-60 वीडियो मिले। रत्नों से भी होता है भारी नुकसान। अगर आप रत्न धारण कर रहे हैं तो इस बातों का जरूर ध्यान रखें। दोस्तों, रत्न जो है मन और शरीर के कार्य के बाद रत्न अपना कार्य करना शुरू करता है। रत्न बहुत अच्छे तरह से आदमी पर अपने महादशा में काम करता है, लेकिन ये भी आदमी को बुरा प्रभाव दे सकता है। दो-, दोस्तों, अगर आप किसी भी रत्न का धारण करते हैं तो उसका लाभ तो थोड़े दिन बाद पता चलता है, चाहे एक महीना हो दो महीना, लेकिन उसका नुकसान तुरंत आपको पता चल जाएगा। अब हम बात करते हैं सबसे पहले जो माणिक्य, यानी ये जो सूर्य के, मैं किसी भी कुंडली में अगर सूर्य का प्रॉब्लम है तो इन्हें माणिक्य धारण करने के लिए बताया जाता है, या सूर्य से रिलेटेड कोई काम उसे करवाना है तो उसे माणिक्य धारण करवाया जाता है। तो अगर आप उसी महादशा के लिए और या उसी महादशा तक में अगर माणिक्य धारण किए हुए हैं तो वो काम करेगा, अदरवाइज अगर दूसरे महादशा में अगर आप उसे पहन लिए तो वो निगेटिव एनर्जी भी प्रदान कर सकता है। अब पॉजिटिव कब प्रदान करते करेगा हम वो भी बताएंगे। अब दूसरा है कि मोती, यानी कि आपकी मोती जो होता है वो चंद्रमा के कारण होता है। अगर आपकी मन में अशांति रहता है, कुछ ये करें, कभी ये करें, कभी ये करें, कुछ भी नहीं करते हैं आदमी, तो ऐसे इस स्थिति में आदमी को मोती धारण करवाया जाता है। तो इसमें इस स्थिति में भी आपको जो है मोती जो धारण करते हैं, तो अगर इसकी गलत महादशा या अंतर्दशा में इसका धारण कर लिए या उसके, उससे जो हमें फायदा चाहिए था वो फायदा नहीं मिल रहा है, उससे निगेटिव एनर्जी भी आपको मिल सकता है। ये हम आगे बताते हैं इसका समाधान क्या है। अब हम तीसरे की बात करते हैं, तो हम जो पहनते हैं वो है मोती की हम बात कर लिए, उसके बाद हम मूंगा की बात करते हैं। मूंगा जो काम करता है वो मंगल का रत्न है। मूंगा ये सब जानता है कि मंगल का रत्न है, वो कब नहीं पहनना चाहिए और कौन-कौन सी राशि के लिए नहीं पहनना चाहिए। जब हम कुंडली सिखाने का काम करते हैं तो उसमें हम आपको बता चुके हैं। तो मूंगा भी आपको मंगल, यानी कि मंगल की दशा या अंतर्दशा में या मंगल से रिलेटेड कोई काम अगर आपको करवाना है तो उस वक्त मूंगा का धारण करना चाहिए, या बुरा असर पड़ रहा है तो उस वक्त मूंगा धारण करना चाहिए। आगे, आगे जो ग्रह है वो है बृहस्पति, यानी कि बृहस्पति में जो आता है वो आता है पुखराज, यानी कि पुखराज अगर आप धारण करते हैं तो इससे बृहस्पति यानी कि किसी आदमी को अगर उच्च पद पर जाना है या उच्च पद की जॉब चाहिए या उच्च पद पे वो कार्यरत हैं, उन्हें प्रमोशन चाहिए, तो इस वक्त में इस चीज का धारण करवाया जाता है। लेकिन विदाउट कुंडली विश्लेषण किए हुए कोई भी रत्न को आप नहीं पहन सकते हैं। अब हम देखो दोस्तों, इसमें कुछ ही रत्न के बारे में हम आपको बताए हैं। इसके लिए जब हम आपको पर्टिकुलर वीडियो सिखाने का जो हम वीडियो देते हैं उसमें हम आपको हर एक रत्न के बारे में हम बता रहे हैं। अभी अभी फेसबुक पे वीडियो वो आ रहा है, आप उस पर देख भी सकते हैं। वो हम यूट्यूब पे भी कुछ दिन में हम उसे डालने का कोशिश करेंगे। और एक चीज हम आपको बता देते हैं कि अगर आपके पास में कोई एस्ट्रोलॉजर अच्छा मिलता है, कोई भी एस्ट्रोलॉजर अगर अच्छा मिलता है, अगर आपको रत्न धारण करने के लिए बोलता है, देखिए दोस्तों एस्ट्रोलॉजर जो है वो सिर्फ आपकी कुंडली को देखता है, गलती उससे भी हो सकता है क्योंकि वो भगवान नहीं है। अगर आपको रत्न धारण करने के बाद कुछ भी निगेटिव एनर्जी या निगेटिव चीज आपके साथ में होता है, चाहे वो अंगूठी जो है वो खुद फट जाए या आपके साथ में, क्योंकि आपकी शारीरिक आपका कर्म ही इतना बलवान है कि वो अंगूठी अगर गलत धारण करेंगे तो वो खुद ब खुद वो अपने हट जाएगा या खो जाएगा, कुछ भी हो सकता है। तो उस वक्त आप जरूर एस्ट्रोलॉजर से बात करें कि ऐसा हमारे साथ में हुआ है, तो हो सकता है गलती अगर उससे हुआ होगा तो उसका वो कुछ काट करे। अगर इससे बचना चाहते हैं, क्योंकि ये जो है इसमें थोड़ा सा पैसा भी ज्यादा लगता है, हम बता देते हैं आपको कि इसमें एक एक स्टोन जो है 1 लाख, 1.5 लाख, 2 लाख तक का आता है। तो इससे बचने के लिए आप लकड़ी धारण कर लीजिए। हर एक ग्रह के लिए लकड़ी भी है, जैसे कि शुक्र है तो उसके लिए गुल्लर है। हम हर एक लकड़ी के लिए भी हम बता, जब हम रत्न की बात करते हैं तो उसमें लकड़ी भी कौन से लकड़ी का धारण करना होता है तो वो भी हम बात करते हैं। तो वो लकड़ी अगर आपको मिल जाता है, चाहे वो मार्केट में या आप गांव में रहते हैं, अगर वो लकड़ी मिल जाता है तो उसे पूजा करके उसे धारण करें और उस मंत्र का जाप करें। रत्न से ज्यादा वो काम करता है और उसका निगेटिव एनर्जी भी, यानी कि निगेटिव फर्क जो है वो शरीर पर नहीं पड़ता है। दोस्तों हम मिलते हैं आपसे एक नए वीडियो में। आपके पास में अगर कुछ भी सवाल है तो आप नीचे कमेंट।